हेलो दोस्तों, कैसे हो? आज की वीडियो में हम लोग देखेंगे ये जो घर आप लोग देख रहे हैं जिसमें हम लोग काम कर रहे हैं, ये रेंट घर बन रहा है। ये 900 स्क्वायर फीट में बन रहा है, लगभग 100 गज में। तो नीचे से लेकर छत लेवल तक का पहले हम वीडियो बना चुके हैं इस घर का, जिसमें पूरा डिटेल्स में बताया गया है कि नीचे से लेकर छत लेवल तक आने में कितना खर्च हुआ, कितना लेबर लगा, सीमेंट लगा। तो आप लोग उस वीडियो को जाके देख सकते हैं, जिसमें नीचे से लेकर छत लेवल तक आने में ढाई लाख रुपया लगा था। तो हम लोग इसको कंटिन्यू करेंगे ताकि स्टेप बाय स्टेप हम लोग जान सके कि कहाँ कितना खर्च आ रहा है और कैसा कैसा काम हो रहा है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। छत लेवल तक काम हो गया है, अब छत ढालने की तैयारी कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम लोग ज़मीन को बराबर कर लेंगे ताकि बल्ली उल्ली लगाने में आसानी हो और बल्ली ना धंसे। और सभी रूम में ज़रूरत के हिसाब से मिट्टी भर के इस पर पानी डाल दिया गया है ताकि अच्छा से बैठ जाए। इसको हम लोग एक सप्ताह छोड़ दिए थे, अब ये सूख चुका है, आप लोग देख सकते हैं। लेकिन इसमें मिट्टी थोड़ा ज़्यादा डला गया, बैठेगा बोल के डाले थे लेकिन नहीं बैठा मिट्टी। तो इसको हम लोग तीन से चार इंची हटा रहे हैं। तो इसको हटा लेते हैं पहले, फिर इसमें सोलिंग करेंगे। तो सभी रूम का मिट्टी हम लोग हटा लिए, सभी रूम का मिट्टी हटाना पड़ा और इसमें बालू डाल दिए हैं सोलिंग के लिए। और इसमें धुरमुस भी हम लोग मार दिए हैं, आप लोग देख सकते हैं, पूरा बराबर कर दिए। इसमें भी बालू डाल दिए हैं। अब बालू डाल के पहले इसमें लेवल करके इसको बराबर कर लेते हैं, फिर ईंटा बिछाएंगे। बराबर हो गया, अब इस पर ईंटा बिछाएंगे। तो हम कोना कोनी बिछाते जा रहे हैं ताकि देखने में अच्छा लगे, आप लोग सीधा भी बिछा सकते हैं। तो अब ईंटा की बात करते हैं। तो हम लोग एक ट्रक ईंटा मंगाए थे जो कि अढ़ाई रूम गया था, और रूम का साइज है ग्यारह फीट बाई साढ़े ग्यारह फीट का छः रूम टोटल। तो छः रूम में अढ़ाई रूम गया एक ट्रक ईंटा में, जो कि पचपन सौ रुपया ईंट पड़ा था एक ट्रक टुकड़ा ईंटा। आप लोग एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, लोग स्पेशली टुकड़ा ईंटा मंगवाते हैं सोलिंग करने के लिए, सस्ता पड़ता है बोल के। पूरा ईंटा और टुकड़ा ईंटा में कोई अंतर नहीं है, क्योंकि यहाँ के हिसाब से साढ़े बारह हज़ार रुपये में पच्चीस सौ पीस ईंटा मिलता है और टुकड़ा ईंटा पचपन सौ रुपया में एक ट्रक। और एक ट्रक ईंट हम लोग मंगाए थे तो ग्यारह फीट बाई साढ़े ग्यारह फीट का रूम में अढ़ाई रूम गया था। और हम लोग पूरा ईंटा मंगाए थे छः हज़ार रुपये का बारह सौ पीस, और उसको हम लोग बिछाए तो तीन रूम में हुआ, जबकि रूम का साइज है ग्यारह फीट बाई साढ़े ग्यारह फीट में। तो छः हज़ार रुपये में तीन रूम पूरा ईंटा और पचपन सौ रुपया में अढ़ाई रूम टुकड़ा ईंटा, तो कोई फ़र्क नहीं है इसमें। हमने कई ओनर्स को बोले कि पूरा ईंटा मंगवाइए सोलिंग करने के लिए, वो सस्ता पड़ता है या बराबर पड़ता है। तो वो लोग हमेशा सुनते देखते आ रहे हैं कि टुकड़ा ईंटा ही बिछाया जाता है, तो वो लोग के मन में बैठ गया है। हम लोग के बोलने पर तो कई ओनर्स पूरा ईंटा मंगा लेते हैं और सोलिंग भी हो जाता है, लेकिन वो लोग के चेहरे में मन में वो संतुष्टि नहीं दिखता है, क्योंकि उन लोग को लगता है कि मेरा ईंटा बर्बाद हो रहा है, पूरा ईंटा मिस्त्री लोग बर्बाद करवा दे रहा है।
इसका एक सिंपल कैलकुलेशन है, जिस भी रेट में आप लोग के यहाँ ईंट मिल रहा हो उसका आधा दाम में अगर टुकड़े ईंटा दे रहे हैं तो आप लोग को नुकसान होगा, यानी फिफ्टी परसेंट तक। तो फोर्टी फाइव परसेंट से नीचे अगर आप लोग को टुकड़ा ईंटा मिल रहा है तो आप लोग टुकड़ा ईंटा ले सकते हैं, वरना फोर्टी फाइव परसेंट फिफ्टी परसेंट से ऊपर टुकड़ा ईंटा मिल रहा है तो आप लोग उसको मत लीजिएगा। तो चलिए अब देखते हैं छः रूम सोलिंग करने में कितना खर्च हुआ, जो कि नौ सौ स्क्वायर फीट है, यानी सौ गज में। एक ट्रैक्टर बालू लगा तीन हज़ार रुपये, एक ट्रक टुकड़ा ईंट लगा पचपन सौ रुपये, जो कि अढ़ाई रूम में हुआ था। बारह सौ पीस पूरा ईंटा लगा छः हज़ार रुपये, पाँच रुपये पर पीस मिला। और तीन मिस्त्री लगा दो हज़ार रुपये, छः लेडीज हेल्पर थी पच्चीस सौ रुपये, और तीन दिन काम हुआ तो टोटल मिला के उन्नीस हज़ार रुपया हुआ सोलिंग करने में छः रूम को। और पिछली बार नीचे से लेकर छत लेवल तक आने में दो लाख बावन हज़ार रुपया खर्च हुआ था। तो इसको हम लोग सोलिंग का जो खर्च हुआ उसको प्लस कर देते हैं तो दो लाख इकहत्तर हज़ार रुपये अब तक इसमें खर्च हो चुका है। तो चलिए आज के वीडियो में बस इतना ही, आगे छत ढालेंगे तो उस समय का वीडियो बनेगा। चलिए मस्त रहिए, लाइफ एंजॉय कीजिए।